Now basic price action में सबसे पहला कॉन्सेप्ट है Dow's theory. Okay, now what is this Dow's theory guys? सबसे पहले stock मार्केट को आ, या सबसे पहले यू कैन से किसी भी मार्केट को स्टडी करना जिन्होंने स्टार्ट किया वो है मिस्टर डव। स्टडी मतलब टेक्निकल एनालिसिस करना स्टार्ट किया, प्राइस के चार्ट्स को स्टडी करना स्टार्ट किया, वो है मिस्टर डव, राइट। उन्होंने hundreds and thousands of stocks को स्टडी किया, आ, उनके प्राइस मूवमेंट्स को स्टडी किया और तब जाके उन्होंने Dow's Theory बनाया। Okay, now what is this Dow's theory वो हम लोग देखेंगे, but why Dow's theory guys? Dow's theory से हमको एक stock का डायरेक्शन पता चलता है। अब एक stock का डायरेक्शन भी मल्टीपल डायरेक्शन हो सकता है। मल्टीपल डायरेक्शन मतलब कैसे हो सकता है? एक stock पांच मिनट में दिख रहा हो कि ऊपर जा रहा है, लेकिन पंद्रह मिनट के चार्ट में दिख रहा हो कि नीचे आ रहा है। फिर डे टाइम फ्रेम के चार्ट में दिख रहा हो कि पता नहीं कहीं कहीं और जा रहा है, साइडवेज है। फिर वीकली चार्ट पे दिख रहा हो कि नहीं नहीं हाँ यार ये तो ऊपर ही जा रहा है, राइट। सो Dow's Theory हमको समझना है, बाकी डिफरेंट टाइम फ्रेम्स के बेसिस पे वो हम लोग आपको बताएंगे। Okay, so what is Dow's theory? Dow's theory से हमको एक stock का ओवरऑल डायरेक्शन पता चलता है कि आखिर ये stock ऊपर की तरफ जा रहा है या डायरेक्शन लेस है, पता नहीं कहां जाएगा, या फिर नीचे की तरफ आ रहा है। ओके, वो हमको पता चलता है Dow's Theory के बेसिस पे। लेकिन Dow's Theory देखने से पहले हमको एक चीज समझनी है, इज पिवट। नाउ पिवट क्या होता है? ओके, पिवट मतलब यू टर्न्स। ओके, आप गाड़ी चलाते हो तो यू टर्न लेते हो ना, राइट? वैसे ही मार्केट में भी यू टर्न्स होते हैं ऑब्वियसली। सो यू टर्न मतलब प्राइस ऊपर आ रही है, फिर नीचे आना स्टार्ट हुई, फिर वापस ऊपर जाना स्टार्ट हुई, फिर नीचे आना स्टार्ट हुई, फिर यहां से ऊपर आना स्टार्ट हुई, फिर नीचे आना स्टार्ट हुई, फिर ऊपर आना स्टार्ट हुई, फिर नीचे आना स्टार्ट हुई, लाइक दैट। ओके, तो इसको हम बोलते हैं यू टर्न। ये यू टर्न है, ये यू टर्न है, ये U turn, U turn, U turn and U turn, right. So इनको हम बोलते हैं पिवट्स। ठीक है, ये यू टर्न्स को हम बोलते हैं पिवट्स। अब हमको अगर ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है कि ओवरऑल एक stock अपवर्ड्स डायरेक्शन में जा रहा है या डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में आ रहा है, वो कैसे पता चलता है? With the help of pivots. जब हम पिवट्स को स्टडी करते हैं। ओके, अब पिवट भी दो तरीके की होती है। ओके, अगर आप देखोगे, this is a pivot, this is a pivot, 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 ठीक है। पिवट्स हैं ये सारे, पिवट्स मतलब यू टर्न्स। ओके, अब पिवट्स भी दो तरीके से होती है। अगर प्राइस ऊपर जा रही है और फिर नीचे की आने तरफ स्टार्ट हो गई तो ये हो गया हाई पिवट, हाई हो गया मतलब, ठीक है। फिर प्राइस नीचे आ रही थी और यहां से ऊपर आने स्टार्ट हो गई तो ये हो गया लो पिवट, इसको हम बोलते हैं लो, इसको बोलते हैं हाई, ठीक है। अगेन ये क्या है, high. Okay, now understand guys एक बहुत ही मजेदार बात, राइट। अगर एक हाई पिवट बन रहा है तो उसके बाद ये गारंटी है कि लो पिवट ही बनना है। हाई के बाद एक और हाई बनेगा ऐसा थोड़ी हो सकता है। हाई के बाद लो बनेगा फिर हाई बनेगा ना। गेटिंग द पॉइंट और नॉट? मतलब आप सपोज ऐसे सोच रहे हो कि मैं मुंबई से पुणे जा रहा हूं और एक रास्ते पे आपने यू टर्न ले लिया, तो मुंबई से आप पुणे की तरफ जा रहे हैं और ऐसे गाड़ी चल रही है और आपने यू टर्न ले लिया, तो अब आप बोलोगे हाँ हाँ मैं पुणे की तरफ ही जा रहा हूं, ऐसा थोड़ी होता है, राइट। अब तो आप वापस मुंबई की तरफ आ रहे हो, फिर जब यू टर्न लोगे तब आप पुणे की तरफ जा रहे हो, राइट। ये तो ऑब्वियस सी बात है। सो अगर स्टॉक ऊपर आ रहा है और यू टर्न लेके नीचे आना स्टार्ट हुआ तो जब फिर से ऊपर आना स्टार्ट होगा तब फिर से नीचे आएगा। सो पहले हाई बनता है, फिर लो, फिर हाई, फिर लो, फिर हाई, फिर लो, फिर हाई, राइट। इतना आपको सिर्फ समझ में आना चाहिए Dow's Theory को डिटेल में समझने के लिए। सीधी बात है ना, मतलब हाँ सर सही बात है। अगर स्टॉक ऊपर आ रहा है तो हम जब तक नीचे नहीं आएगा हम कैसे बोलेंगे कि फिर से ऊपर जा रहा है, राइट। गेटिंग इट और नॉट? सो सिंपल है, ये यूटर्न्स, ये यूटर्न्स को स्टडी करके हम डिसाइड करते हैं कि ये स्टॉक ऊपर जा रहा है या नीचे आ रहा है। ओके, तो वो डिसाइड करने के लिए हमको चार पिवट्स चाहिए, सिर्फ चार। बनते तो हंड-, एक स्टॉक आप देखोगे hundreds and thousands of pivots होंगे, तो क्या सबको स्टडी करेंगे? नहीं, सिर्फ चार पिवट्स को स्टडी करेंगे। कौन सी वाली चार? जो करंट मार्केट प्राइस से जस्ट पहले वाली चार पिवट्स हो। Okay, so current market price से जस्ट पहले वाली मतलब current market price let suppose यहां पे, तो यहां से ये सारे पिवट्स हैं। सो यहां से ये फर्स्ट पिवट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। ओके, अब ये चारों पिवट्स का आपको देखना है हाई एंड लो कौन से कौन से हैं। सो ये है हाई, ये है लो, ये है हाई, ये है लो। क्लियर है? ओके, अब Dow's Theory क्या बोलता है? Dow's Theory बोलता है कि अगर ये जो लेटेस्ट चार पिवट्स हैं, अगर ये higher highs and higher lows format में बन रही है तो हम बोलते हैं कि एक स्टॉक अपवर्ड्स डायरेक्शन में जा रहा है।
Higher highs and higher lows means what? ये जो रीसेंट हाई है ये इससे पहले वाले हाई के लोअर है या हायर है? मतलब ये वाला जो हाई है ये इससे पहले वाले हाई से नीचे है या ऊपर है? ये वाला हाई पहले वाले हायर से नीचे है या ऊपर है? नीचे है, तो हम इसको बोलेंगे लोअर हाई। ये हाई है लेकिन पहले वाले हाई से नीचे है, तो ये हो गया लोअर हाई, राइट। ये वाला लो पहले वाले लो से ऊपर है या नीचे है? करंट वाला लो पहले वाले लो से ऊपर है या नीचे है? नीचे, लोअर है, तो इसको हम बोलेंगे लोअर लो। तो मतलब स्टॉक क्या बना रहा है? Lower high lower low. Okay, अगर stock lower high and lower low बना रहा है मतलब ट्रेंड डाउन है, डाउन ट्रेंड। डाउन ट्रेंड मतलब स्टॉक नीचे की तरफ गिर रहा है, ठीक है। अगर हायर हाईज हायर लोज हो इस तरीके से तो मतलब स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है। ये हमको किसने बताया? मिस्टर डाउ ने। इसके भी पीछे लॉजिक है कि सर प्राइस जब यहां पे नीचे आ रही है, ये, ये वाला पोर्शन नीचे आ रहा है, तो आप कैसे बोल सकते हो कि ऊपर जा रहा है? See overall trend is up, right. इसके पीछे का हम लॉजिक देखेंगे, आपको बहुत मजा आने वाला है। मतलब Dow's Theory के बाद ही आपको लगेगा कि इतनी सारी चीजें न्यू पता चली, तो सोचो आगे कितना मजा आएगा। ओके, सो ये है अबाउट Dow's Theory. मतलब Dow's Theory का सिंपल तरीका अगर हम देखें तो अगर price higher highs and higher lows बना रही है मतलब ट्रेंड अप है। अगर price lower highs and lower lows बना रही है मतलब ट्रेंड डाउन है। और अगर इन दोनों में से कुछ भी नहीं है, मतलब इसके अलावा तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बहुत सारे हैं, सो इसके अलावा कुछ भी हो मतलब ट्रेंड साइडवेज है, मार्केट डायरेक्शनलेस है, पता नहीं कहां जा रहा है, पता नहीं। सी साइडवेज का मतलब कभी भी ये नहीं होता है, सी अंडरस्टैंड, साइडवेज का मतलब ये नहीं होता है कि प्राइस एक रेंज में फंसी रहेगी, नहीं। साइडवेज का मतलब हमको नहीं समझ में आ रहा है कि उसको कहां जाना है। साइडवेज का मतलब हमको नहीं समझ में आ रहा है कि स्टॉक कहां जा रहा है। ओके, सो अब हम लोग एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं, ठीक है। आप लोग मुझे बताओगे कि ये ट्रेंड क्या है। So if you see now, this is high, this is low, उसके बाद ये बना हायर हाई। ध्यान देना गाइस, राइट। अब ये क्या ट्रेंड है?
सर चार, चौथा पिवट तो बनाओ तो, तो पता चलेगा हमको क्या ट्रेंड है, कैसे अप हुआ। डियर आपको चार पिवट्स चाहिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको चार पिवट्स चाहिए। Exactly, waiting for next pivot to form. अब आप बोल रहे हो कि अप ट्रेंड, अब कल को ऐसा हो तो फिर कैसा अप हुआ बताओ, फिर तो लोअर लो हायर हाई हुआ। Okay, so you need more four pivots. लेकिन यस, इमेजिनरी पिवट वाला कॉन्सेप्ट हम लोग आगे देखेंगे, नॉट नाउ, राइट। चलो, so fourth is this pivot like this. So ये कौन सा हाई है? हायर लो। ये कौन सा लो है? सॉरी, हायर लो। ये लो से करंट वाला लो ऊपर है तो ये हायर लो हुआ। करंट वाला हाई पहले वाले हाई से ऊपर है तो हायर हाई। अब कौन सा ट्रेंड है? अप, गुड। अभी अब कौन सा ट्रेंड है? अगेन अप, क्योंकि हायर हाई ही बना है। अब ये चार देखो, वन टू थ्री फोर, इसको भूल जाओ, करेक्ट। इसके बाद, इसके बाद प्राइस इस तरीके से बनाया, right. So now it will be higher high and lower low. पहले वाले लो से ये लो नीचे हो गया, तो कॉम्बिनेशन क्या हुआ? Higher high lower low, higher high higher low, मतलब साइडवेज ट्रेंड। हमको नहीं पता है क्या हो रहा है। ओके, नाउ गाइस अंडरस्टैंड, ये जितना बताने में आसान है, कितना आसान था बताना कि हाँ बस ऐसे देखना है, लेकिन प्रैक्टिकली जब मार्केट में ट्रेंड आइडेंटिफाई करने जाओ ना, समझ में ही नहीं आता है कि आखिर पिवट कौन सा है। मतलब इसमें से मैं किसको पिवट मानूं, किसको पिवट नहीं मानूं, वो तक नहीं समझ में आता है, राइट। सो वो भी हम प्रैक्टिकली क्लियरेंस करेंगे अभी। Okay, so first see the basics. So ये क्लियरली अगर हम देखें, अब आपको पिवट आइडेंटिफाई करने के लिए कलर ऑफ द कैंडल को भी समझना है। पिवट्स आइडेंटिफाई करने के लिए कलर ऑफ द कैंडल समझना है। क्यों समझना है? ऑब्वियस है ये ग्रीन है मतलब प्राइस ऐसे ऊपर आई, फिर ये भी ग्रीन है और ऊपर आई, ऐसे ग्रीन है ऊपर आई, ग्रीन है ऊपर आई, ऊपर कहां तक आई? ये हाईएस्ट विक तक। फिर रेड है, रेड मतलब ऊपर से नीचे आई, रेड मतलब ऊपर से नीचे आई प्राइस, राइट, मतलब ये यू टर्न हुआ। ऑब्वियस है ना, प्राइस ऊपर से नीचे आई। सो एक ऐसा ग्रीन कलर, ठीक है, और फिर एक इस तरीके से रेड कैंडल, ओके, अब ये पिवट है ना, isn't it a pivot? Pivot मतलब कैसे हुआ, ये ग्रीन है मतलब प्राइस नीचे से ऊपर आई, फिर उसके बाद ये हाईएस्ट यहाँ तक गई, फिर उसके बाद रेड बनी है, रेड मतलब ऊपर से नीचे आई है प्राइस, राइट। तो ये कलर ऑफ द कैंडल भी हमें यू टर्न पता करने में हेल्प करती है। सो ये यू टर्न है, यू टर्न है मतलब ये पिवट है, राइट। ये पिवट है, कौन सा पिवट है? हाई पिवट है ऑब्वियसली, क्योंकि प्राइस ऊपर से नीचे आ रही है, सो हाई पिवट हुआ, करेक्ट। अब ये कलर ऑफ द कैंडल से पता चला है पिवट है, तो ये हाई। फिर अगेन यहाँ से ओवरऑल देखेंगे तो प्राइस इतना ऊपर गई है, यहाँ से इतना ऊपर गई है, पहले यहाँ से नीचे आ रही थी, राइट। सो ये लो बन गया। फिर यहाँ से ऊपर आने के बाद again colour of the candle ने बताया कि नहीं नहीं इसके बाद फिर नीचे गई है इतना, सो अगेन ये हाई हो गया। फिर यहाँ से ये पूरा ग्रीन बन गया, मतलब ये यू टर्न है, यू टर्न है मतलब ये अगेन लो बन गया। सो अब फिर ये लोज एंड हाईज को स्टडी किया तो higher low and higher high दिखा, मतलब कि ये स्टॉक अप ट्रेंड में। कौन से टाइम फ्रेम में अप ट्रेंड में? अगर ये पाँच मिनट का चार्ट है तो पाँच मिनट में, अगर ये पंद्रह मिनट का चार्ट है तो पंद्रह मिनट में अप ट्रेंड है, अगर ये वन डे का चार्ट है तो मतलब डेली टाइम फ्रेम इसका अप ट्रेंड है। ओके, तो हर एक स्टॉक के हर एक टाइम फ्रेम के ट्रेंड्स अलग-अलग होते हैं। हमको कौन सा देखना चाहिए वो स्पेसिफिक देखेंगे अगर आप इंट्राडे सीख रहे हो या स्विंग सीख रहे हो या इन्वेस्टमेंट सीख रहे हो या ऑप्शन सीख रहे हो। सिंपल, अगेन डाउन ट्रेंड में। सो ये भी देखोगे तो अब आप बोलोगे कि सर ये तो सीधा सीधा ऐसे, मतलब क्या ही है इसमें। ओके, सिंपल है guys, colour of the candle, ये ग्रीन है, ग्रीन है मतलब प्राइस ऊपर आ रही है, फिर रेड बनी, रेड बनी मतलब ऊपर से नीचे आई प्राइस, राइट। फिर ये देखो ये रेड बनी मतलब ऊपर से नीचे आई, फिर ये ग्रीन बनी मतलब नीचे से ऊपर आई, राइट। तो ये एक पिवट हो गया, colour of the candle, colour of the candle. Okay, so ये लो से हाई गई, फिर यहाँ से रिवर्स हुआ मतलब ये हाई हुआ, फिर यहाँ से यू टर्न हुआ मतलब ये लो बन गया, फिर यहाँ से यू टर्न हुआ अगेन यहाँ तक नीचे आई, और फिर यहाँ से भी यू टर्न, क्योंकि colour of the candle red से ग्रीन, राइट, और रेड ग्रीन से यहाँ से ऊपर भी आई है, so this is lower low. So फिर हमने ये चार पिवट्स को देखा तो लोअर हाई लोअर लो दिखा, मतलब डाउन ट्रेंड है। अगेन कौन से टाइम फ्रेम में डाउन ट्रेंड है? अगर ये दस मिनट का है तो दस मिनट में डाउन ट्रेंड है, अगर वन डे का है तो वन डे में, अगर पाँच मिनट का है तो पाँच मिनट पे। आपको कौन से टाइम फ्रेम का ट्रेंड देखना है डिपेंड्स करता है कि आप इंट्राडे सीख रहे हो या स्विंग कर रहे हो या इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या ऑप्शंस कर रहे हो।
सुपर, मजा आ रहा है, good. Now sideways again, so यहां से ये यू टर्न था, फिर ये यू टर्न, फिर ये U turn, right. And again यहां पे भी देखो एंड में यू टर्न है, ये रेड और फिर ग्रीन, मतलब this is a U turn, ठीक है। Colour of the candle gives us the way out, मतलब कलर ऑफ द कैंडल से हमको ये समझ में आ रहा है कि प्राइस पहले ऊपर जा रही थी फिर नीचे आ रही है। अब हमको तो दो कैंडल साथ में दिख रही है, हमको तो लग रहा है कि बस यहां पे आके रुक गई, ऐसा थोड़ी है, राइट। वो रेड के बाद ग्रीन बनी है, मतलब यू टर्न है, सिंपल। तो मतलब क्या सर, हमको हर एक कैंडल को, हर एक candle colour of the change पे तो फिर तो पिवट्स हो गए, ऐसा नहीं है, राइट। उसके बारे में हम आगे देखेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हर एक कैंडल पे तो फिर कलर अगर चेंज हो गया तो यू टर्न हुआ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है guys, okay. But yes, colour of the candle will help you to identify the better pivots, okay. So यहां पे अगेन ये lower high and higher low है, मतलब साइडवेज ट्रेंड, राइट। अगेन एक और साइडवेज का एग्जांपल, इक्वल लोज या फिर ये lower low and higher highs. अगर इक्वल लोज हैं या इक्वल हाइज हैं, दोनों में से कुछ भी इक्वल है तो भी ट्रेंड साइडवेज हुआ, ओके। अगेन ये देखो, equal high and higher low, right. So this is sideways and lower high and equal lows is sideways. Now guys, Dow's theory के पीछे का पहले लॉजिक देखते हैं, ओके। Dow's Theory के पीछे का अगर आप लॉजिक समझ गए तो आपको ट्रेंड्स आइडेंटिफाई करना काफी आसान हो जाएगा एंड ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के इंपॉर्टेंस समझ में आएंगे, ओके। हर एक चीज के पीछे का लॉजिक है, राइट। मजा आ रहा है, ओके। नाउ सपोज प्राइस यहां से फॉल हो रही थी और फिर बायर्स एग्रेसिवली प्राइस को ऊपर लेके आए, ओके। सो पहले लेट सपोज यहां तक ऊपर आई थी प्राइस, ओके। अब प्राइस ऊपर आ रही है गाइस, एक सर्टेन लेवल तक ही बायर्स प्राइस को एग्रेसिवली ऊपर लेके आएंगे, राइट। अब प्राइस यहां से लेके यहां तक ऊपर आ रही है, प्लीज ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट। यहां से लेके प्राइस यहां तक ऊपर आई, मतलब जिन भी बायर्स ने यहां से स्टार्ट किया बाइंग करना, राइट, वो एग्रेसिवली महंगा खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं। कहीं पे तो रुकेंगे, कहां पे तो उनको लगेगा कि नहीं यार बहुत महंगा खरीद रहा हूं मैं, कहां पे तो वो एग्रेसिव बाइंग बंद करेंगे। डोंट यू एग्री कि वो यहां से महंगा कंटिन्यू खरीदना स्टार्ट कर रहा है और खरीदते ही जा रहा है महंगा, मतलब वो भी तो इंसान है, उसको कैलकुलेशन से, वो भी बिजनेस पर्सन है, राइट। वो ऐसा तो नहीं कि बस खरीदते ही जाएगा, खरीदते ही जाएगा और आसमान में चलता जाएगा स्टॉक, ऐसा कभी नहीं होता है। प्राइस के मूवमेंट का भी एक लॉजिक होता है, ओके। आप लॉजिकली ये मूवमेंट को स्टडी करो। प्राइस यहां से यहां आई, मतलब वो बायर महंगा खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं, खरीदते जा रहे हैं। अचानक ये पॉइंट पे उसको लग रहा है कि नहीं अब बस बहुत महंगा हो गया, अब नहीं खरीदना मुझे, तो वो बाइंग, एग्रेसिव बाइंग बंद करता है। कौन? बायर्स। एग्रेसिव बाइंग बायर्स बंद कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता है। एंड अनदर इज, जिन्होंने यहां बाय किया उनका पेट भर गया। कुछ लोगों का पेट भरेगा भी, कुछ लोग और ऊपर जाने का वेट करेंगे, राइट, कुछ लोग और नया बाय करेंगे, वो सारी चीजें होती रहती है मार्केट में। सब कंटिन्यू बाइंग सेलिंग हो रहा है, कंटिन्यू कोई एग्जिट कर रहा है, कोई एंटर कर रहा है, कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा है, कोई trading कर रहा है, कंटिन्यू चीजें होती जा रही है। मार्केट में पैसा बहुत फ्लो होते रह रहा है, राइट, फ्लो भी हो रहा है, निकल भी रहा है, बाइंग भी हो रही है, सेलिंग भी हो रही है। सो सिंपल अंडरस्टैंडिंग, जिन्होंने यहां से बाय किया वो एग्रेसिवली बाय करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, आखिर उनको लगा कि अब बस, अब बहुत महंगा हो गया, अब नहीं खरीदना इतने महंगे पे, राइट। तो यहां पे बाइंग प्रेशर कम हो रहा है। एंड जिन्होंने यहां से बाय करना स्टार्ट किया था उनका पेट भर गया, उनको लगता है कि यार बहुत पैसा मिल गया, बस मैं प्रॉफिट बुक कर रहा हूं। गाइस ध्यान देना, बहुत पैसा मिल गया, प्रॉफिट बुक कर रहा हूं, मतलब उन्होंने यहां बाय किया था, राइट। उनका एंट्री क्या था मार्केट में या स्टॉक में, एंट्री कैसे किया था? बाय करके, ठीक है। तो एग्जिट क्या होगा उनका? Profit booking is sell, right. It means what, जिन्होंने यहां से अपने बाय किया है अब वो यहां पे सेल करना स्टार्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से प्राइस नीचे आ रही है, ओके। अब अगेन ध्यान देना, जिन्होंने मार्केट को यहां से लेके यहां तक मूव होते हुए देखा, आंखों से देखा कि यहां से यहां गया लेकिन मैं बाय नहीं कर पाया, राइट, अब उनको ये प्राइस सस्ता लग रहा है। जिन्होंने यहां पे यहां से यहां तक प्राइस को जाते हुए देखा, अब प्राइस थोड़ा सा सस्ता हो गया, अब उनको लग रहा है कि हां अब सस्ता हो गया, अब मैं भी खरीदता हूं। सो जो लोग इस मोमेंटम का लाभ नहीं उठा पाए, राइट, या जो लोग इस मोमेंटम का बेनिफिट नहीं उठा पाए, वो लोग अब यहां से एंटर होना स्टार्ट कर रहे हैं। एंड जिनको यहां पे एग्जिट नहीं करना था उन्होंने भी मे बी अपनी क्वांटिटी और ऐड की कि चल यार अब सस्ता हो गया, अब और खरीदता हूं, right, maybe investors whatever, right. फिर यहां पे अगेन बाइंग प्रेशर क्रिएट हुआ तो प्राइस ऊपर आना स्टार्ट हुई। अब एग्रेसिवली प्राइस फिर से ऊपर आना स्टार्ट हो गई। आखिर बायर थका कि नहीं यार बहुत महंगा हो गया, और कितना महंगा खरीदते जाऊं मैं, तो बायर्स थोड़े शांत पड़ गए, ठंडे पड़ गए। And again same process start, जिन्होंने यहाँ बाय किया है या यहाँ बाय किया है या यहाँ बाय किया है, उनको लगता है कि अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, वो प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं और सेलिंग प्रेशर आ रहा है। और फिर से वही प्रोसेस स्टार्ट कि नहीं यार अब तो बहुत ज्यादा सस्ता दिख रहा है क्योंकि यहाँ से यहाँ आ गया, अब तो मुझे सस्ते में मिल रहा है, एटलीस्ट यहाँ से ये मोमेंटम में तो इतना सस्ते मिल रहा है, चल मैं भी खरीदता हूँ। फिर अगेन राइट यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगी। इट मींस व्हाट, जब तक बायर्स का दबदबा है, जब तक ओवरऑल बायर्स प्राइस को ऊपर लेके जाना चाहते हैं, तब तक स्टॉक अप ट्रेंड में रहेगा। इसका मतलब जब ये प्राइस गिर रही है तो सेलर्स का प्रेशर है, ऐसा नहीं है। इसका मतलब it's just a profit booking, it's just that कि वो थोड़ा टाइम नीचे आ रहा है, राइट। अब ये थॉट प्रोसेस कौन से टाइम फ्रेम में चलता है? हर एक टाइम फ्रेम में। कैसे? क्योंकि 10 मिनट 15 मिनट टाइम फ्रेम वाले इंट्राडे कर रहे हैं, 1 our 2 our 1 day time frame वाले स्विंग कर रहे हैं, 1 day 1 week 1 month time frame वाले शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, 1 वीक 1 मंथ 3 मंथ्स वाले टाइम फ्रेम वाले लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, राइट। तो हर एक जना अपना अपना बैठ के ट्रेडिंग डिसीजन लेके कर रहा है, राइट। अगर ये चीज 15 मिनट में हो रही है, मतलब इंट्राडे में ये स्टॉक अप ट्रेंड में। अगर ये चीज 1 आवर या two frame, 2 our time frame पे हो रही है, मतलब स्विंग के लिए, स्विंग मतलब अगले 3-4 दिन के लिए स्टॉक का दबदबा है ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर डेली टाइम फ्रेम या 1 वीक पे, मतलब अगले शायद 15 दिन से 2 महीने तक वो या 4 महीने तक वो ऊपर ही ऊपर जाना चाहता है, राइट। सो हर एक ट्रेंड कंडीशन हर एक टाइम फ्रेम में अलग होता है, सिंपल। बट इसके पीछे का लॉजिक क्या था? एक स्टॉक अप ट्रेंड में है मतलब ओवरऑल बायर्स का ही दबदबा है, सिंपल। सो ये जो है ना, ये थोड़ा सा जो फॉल हो रहा है अप ट्रेंड में, सो ध्यान देना अप ट्रेंड है, ठीक है। ये जो अप ट्रेंड है इसमें ये जो थोड़ा सा फॉल होता है ना, इसको हम बोलते हैं रिट्रेसमेंट या पुल बैक या करेक्शन। ये वर्ड्स आपने सुने होंगे, ओके। तो ओवरऑल अप ट्रेंड में थोड़ा सा पुल बैक हो रहा है, थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है, थोड़ा सा, अ, रिट्रेसमेंट हो रहा है, राइट। एंड देन अगेन ऊपर, फिर थोड़ा सा पुल बैक रिट्रेसमेंट करेक्शन, फिर ऊपर, फिर थोड़ा सा पुल बैक रिट्रेसमेंट करेक्शन, फिर ऊपर। ऐसा जब तक होता रहेगा तब तक स्टॉक अप ट्रेंड में। ट्रेंड कब शिफ्ट होता है? अब अनदर लॉजिक ध्यान देना, ये चीज समझ गए, इसका स्क्रीनशॉट ले लो चाहिए तो। 1 2 3 डन। ओके, सपोज ऐसे ही stock अप ट्रेंड में चलता जा रहा है, राइट। सेम लॉजिक को ध्यान देना क्या हो रहा है, ओके। अब बहुत मजेदार बात, ठीक है, यहां से फिर से बायर स्टार्ट कर रहे हैं बाइंग करना, सेम लॉजिक, लेकिन ये वाले पॉइंट को क्रॉस नहीं करवा पा रहे हैं। अरे बाप रे, ये वाले पॉइंट को क्रॉस नहीं करवा पा रहे हैं और यहीं से फिर से प्राइस अगर गिरना स्टार्ट हो गई तो ये क्या हो गया, ये हो गया इक्वल हाईज, मतलब ट्रेंड साइडवेज हो गया। क्यों? क्योंकि बायर्स अपनी पहले वाले हाई पॉइंट को ही क्रॉस नहीं करवा पाया, मतलब बायर्स का दबदबा गया, ठीक है, ट्रेंड बिकेम साइडवेज, राइट। अब जैसे ही लेट सपोज अगेन ये लेवल क्रॉस हुई, या फिर एक और एग्जांपल देखते हैं, हाँ सपोज ये लेवल अगेन ऊपर आया तो ट्रेंड अप ही है, लेकिन यहां से जब प्राइस नीचे आई तो पहले वाले पुल बैक या पहले वाला जो लो था उसको ही क्रॉस कर गई, मतलब बायर्स का दबदबा गया, trend became sideways. Okay, simple. So logic of trend identification, Dow's theory, pivots, higher highs, higher lows, sideways trend, up trend, down trend, ये क्लियर है? Is this clear? Super, yes, clear, good. Down trend का भी साइकोलॉजी सेम होता है dear. So overall now let suppose sellers want to bring price here, sellers price को यहां पे लेके आना चाहते हैं। क्यों? इसके मल्टीपल रीजंस हैं। मे बी इन्वेस्टर के लिए ये प्राइस वो चाहता है कि ये प्राइस पे मैं इन्वेस्ट करूं, राइट, इसीलिए वो इंटेंशनली प्राइस को नीचे लेके आ रहा है यहां तक, right. That's a different story, वो हम इंस्टीट्यूशंस के बारे में जब पढ़ेंगे तब बात ज्यादा डिटेल में देखेंगे, बट आई होप आपको ओवरऑल लॉजिक क्लियर है ऑफ Dow's Theory.